जब मैं छोटी थी तो मैं usually बहुत सारे canvases इखटे करके रखते थी विकोज हमारे टाइम यह option नहीं होदा था कि हमको canvas sheets का option हमको कभी मिला हो बट मुझे exactly यह ध्यान है कि मेरे घर पर आज भी मेरे बच्पन के बनाएवे बहुत सारे canvases इखटे हो रखे हैं लेकिन आज हमारे पास इस जमाने में हमारे पास canvas pads का option बहुत अच्छा है canvas pads क्या होते हैं? canvas pads होते हैं जिस पर हम loosely sheets को एक drawing book के अदर bind किया हुआ होता है और उस पर हम हमारी जो है techniques और skills को explore कर सकते हैं exactly आपको वही results देते हैं जो आपको एक canvas board देता है या एक जो stretch canvas आपको result देता है exactly वही result देता है usually आज कल जो हो रहता है उसके अंदर मैं अपने students को beginner student जब मेरी classes join करते हैं मैं उनको recommend करते हूँ कि आपको केवल canvas pads पे ही काम करना है तो इस video में हम जानेंगे कि canvas pads क्या होते हैं? किस तरह से हम इसको use कर सकते हैं? तो इस video में हम देखने वाले हैं कि किस तरह से हम canvas sheets को या canvas pads को use कर सकते हैं अगर कभी भी practice करने में एक relic painting technique करने में हमको कई भार feeling आती है कि हम ruin कर देंगे canvas को हम घराब कर देंगे canvas को तो वह सबसे अच्छा option जो रहता है वो रहता है canvas sheets का या canvas paper का तो उसका एक option निकल के आया market में canvas pads ये use करना बहुत ही convenient रहता है तो हम इस तरह से paintings बना सकते हैं बहुत ही beautiful हमारे या फिर हम practices कर सकते हैं तो कुछ ये paintings हैं जो मैं आपको दिखा रही हूं ये paintings हम करते हैं online painting classes में मैं अपने students को सिखाती हूं तो अगर आप interested है online painting classes join करने में तो यहाँ पर जो whatsapp number दे रखा हैं वहाँ से आप detail ले सकते हैं बहाँ पर आपको अपना name, अपनी age और अपना कुछ artwork send करना होगा उसके बाद मैं आपको properly guide कर पाऊंगी कि आप कौन सी classes join करने के लिए comfortable हैं अगर आप बिलकुल absolute acrylic painting beginner हैं तो यह paintings आप बना सकते हैं क्योंकि यह paintings मेरे सभी students ने 100% यहाँ पर result मिलता है मुझे अपने students का तो definitely आप भी join करके इसका हिस्सा बन सकते हैं चलिए canvas pads के बारे में बात कर रहे थे canvas pads यहाँ पर जो है यह बड़ा size है और यहाँ पर चोटा size है तो सभी का यहाँ पर हम step by step tutorial देख लेते हैं कि किस तरह से हमको canvas pads यूज़ करने चाहिए canvas paper होता क्या है canvas paper heavy paper होता है जैसा कि मैं अक्सर बताती हूँ आपको यह cloth की form में होता है जो यहाँ पर हम देख रहे हैं camel का artist pad मुझे personally camel की artist pads पसंद है और fine art की artist pads पसंद है इनका surface बहुत ही अच्छा होता है बहुत ही अच्छा textured होता है जैसो primed होते हैं यह और cloth होता है यह तो कभी भी आप canvas pad लें यह चीज़ देखें कि उस वो आपको cloth के form में मिलना चाहिए कौन-कौन सी चीज़ों की requirement है हमको यहां पर जब हम canvas pad यूज करते हैं सबसे important होती है masking tape क्योंकि masking tape हमारे canvas pad को जब हम लगाते हैं तो हमको एक stiff surface प्रवाइड करती है तो personally masking tape लगाना बहुत पसंद करती हो अपनी paintings में आपने अकसर देखा हो गई यह चीज़ अगर आपने मुझे follow कर रखा है तो यह masking tape लगा लेते हैं as a border जो कि बहुत important है directly हम canvas pad के अंदर यहां पर देखिए लगा सकते है masking tape अगर आप canvas pad में से sheet निकालना नहीं चाहते हैं तो लेकिन अगर canvas pad में से sheet निकालना जैसा कि मैंने अभी आपको दिखाया अपनी कुछ paintings में तो आपको इस तरह से अपनी canvas sheet को masking tape से board के ओपर hold करना होगा तो यह बहुत important है इस चीज़ का ध्यान रखिएगा तो यहां पर इस तरह से directly ही हम यहां पर लगा लेते हैं canvas जो हम canvas pad यूज़ कर रहे हैं क्योंकि इस sheet को मैं यहां canvas pad में से निकालना नहीं चाहती और इसको finally यह canvas pad आता है 10 sheets का आता है और इसको हम as a drawing book यूज़ कर सकते हैं लेकिन हमारा purpose क्या रहेगा या तो acrylic paint होस कर सकते हैं हम इसमे oil painting भी कर सकते हैं और यहां तक की हम palette knife भी हम इसमें कर सकते हैं क्योंकि यह जो मैं आपको pad दिखा रहे हूं इसका जो surface है यह cloth का surface रहता है तो यहां देखिए इस तरह से मैंने painting बना रखी है यह loosely मैंने यहां पर कुछ practices कर रखी है तो इस तरह से practices भी हम directly हमारे canvas pad के अंदर कर सकते हैं और हम चाहें तो इस तरह की paintings भी बना सकते हैं तो basically यह border हमको मिल जाता है एक rigid मिल जाता है कि किसी ने masking tape ने हमारे surface को अच्छे से hold कर रखा है तो उसकी वज़े से हम बहुत ही आराम से painting कर पाते हैं तो यह purpose रहता है masking tape लगाने का इसके बाद हम pencil से simple draw कर सकते हैं या फिर हम trace कर सकते हैं trace करने का process बताती हूँ यहाँ पर मेरे पास एक book है तो इस book में से हम यह drawing ले ले लेता है इस drawing को जब हमको trace करना है तो उसके लिए हम यहाँ पर यहाँ पर हम tracing paper लेंगे और tracing paper पर हम इसको अच्छे से जैसा दिख रहा है हमको drawing उसी तरह से हम इसको ले लेंगे ठीके with the help of pen लेंगे हम यह चीज़ और pen की help से हम यहाँ पर पूरा अच्छे से trace कर लेता है और यहाँ पर मैंने पूरा अच्छे से दिख ले ले लिया है अब हम इसको लगाएंगे कैसे इसको लगाने के लिए हम यूज करेंगे yellow carbon paper yellow carbon paper इसलिए अच्छा रहता है क्योंकि उससे आपकी lines वगेरा नहीं दिखती है ठीके तो यहाँ पर yellow carbon paper यूज कर लेंगे tracing paper को अच्छे से हम stick कर लेंगे masking tape की help से तो उसकी वज़े से हमारा tracing paper है वो हिलेगा नहीं और हम बहुत ही अच्छे से trace कर पाएंगे और बहुत ही अच्छे results हमको मिल पाएंगे जब हमारा trace निकलके canvas पे आएगा तो ठीके तो इस तरह से आपको trace करना है तो यहाँ पर हम trace कर लेते हैं जब भी भी trace करते हैं इस चीज का ध्यान रखना है कि trace करते समय हमारा tracing paper है वो हिलना नहीं चाहिए अगर हमारा tracing paper हिलेगा तो हमारा जो trace है वो अच्छा नहीं आ पाएगा canvas के उपर यह surface के उपर जहां हमको चाहिए देखे यह जो canvas pads होते सकते हो अपके उपर कोई pressure नहीं होता है 10 sheet का एक canvas pad आ जाता है जिसमें हम अगर canvas boards लेने जाएं तो 2 ही आएंगे तो इतना जादा economic पढ़ता है हमको यह इतना जादा affordable पढ़ता है हमको यह तो इस वचे से canvas pads मुझे personally पसंद है और मैं use करती हूँ देखे यह जो carbon paper इसको आप रख सकते हैं साथ में यह sheet भी आप रख सकते हैं और इसको वापस reuse कर सकते हैं तो यहां हमारी drawing हमारी canvas sheet के उपर properly आ गई है और अब हम इसको paint करना start करते हैं यहां पर हम जो कर रहे हैं वो acrylic paints कर रहे हैं और इसके लिए मैंने palette ले लिया है और कुछ paint से हम यहां पर painting करना start करते हैं canvas pads एक बहुत ही अच्छा option रहता है inexpensive option है यह जो भी material मैं यहां use कर रही हूँ उसका link में आपको description box के अंदर add कर दूँगी साथ में अभी इन दिनों मैंने canvas pads मंगाए हैं मेरे एक जो dealer हैं उन्होंने मुझे supply करे हैं canvas pads तो उनका number में आपको नीचे description box के अंदर ही डाल दूँगी तो in case अगर आप canvas pads मंगवाना चाहते हैं तो उनके पास सभी sizes में canvas pads available हैं जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में भी आपको sizes explain करे थे अगर आपने sizes नहीं देखे हैं पिछले वीडियो में देखना चाहते हैं जानना चाहते हैं canvas pads के बारे में थोड़ा और जादा तो आप उस वीडियो को अच्छे से देख सकते हैं canvas pads जो है वो देखे आपको pressure नहीं create होता है कि मेरा canvas खराब हो जाएगा या मेरा stretch canvas खराब हो जाएगा उसकी वज़े से canvas pads बहुत ही successful हैं बहुत ही जादा मैं like करती हूं और अपने students को भी canvas pads के उपर ही काम करने के लिए recommendation देती हूं आराम से हम इसके उपर oil paints करते हैं acrylic paints करते हैं और यहां तक के palette knife हो गया इस तरीके texture paintings भी हम canvas pads पर करते हैं इसके अलावा जैसे कोई भी हमको जब हमको लगता है कि हमारी painting बहुत अच्छी बन गई है तो उस समय हम क्या कर सकते हैं जो भी canvas sheet है उसको हम frame करा सकते हैं accordingly जैसा कि हमको चाहिए हमारे room के लिए तो यह बहुत ही जाधा freedom देता है canvas pad हमको जब हम canvas pad पर काम करते हैं तो यहाँ पर मैंने आपको step by step explain करा है कि किस तरह से हमको canvas pad को use करना है हम separate sheets के form में भी use कर सकते हैं canvas pads को और हम इस तरह से canvas pad को as a drawing book भी use कर सकते हैं sizes जो available हैं इसके अंदर बड़े-बड़े sizes available रहते हैं market में जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों को बताया था आपकी जो जगे है वो भी नहीं घेरते हैं यह इतना जादा आपका जो surface है वो यह जो surface होता है इसको हम roll करके रख सकते हैं तो इतना जादा जो जगे है वो भी consume नहीं करते हैं तो चलिए उमीद करती हूँ वीडियो बहुत ही helpful रहा होगा अगर इस painting का tutorial देखना चाहते है तो नीचे comment box में ज़रूर add करिएगा कि हम इस painting का tutorial देखना चाहते हैं मैं इस painting का tutorial आप लोगों के लिए add कर दूंगी ठीक है thank you so much for watching मिलते हैं next video में bye